हेलो दोस्तों तो दोस्तों सर्दियों में हरी सब्जियां खाने का मन किसका नहीं करता, और वो भी घर पर छत पर लगाई हुई पालक की। तो दोस्तों ऐसे ही कुछ मैंने भी इन सर्दियों में ट्राई किया है और मैंने भी अपने छत पर ढेर सारी पालक लगाई है। आप देख सकते हैं भरपूर मात्रा में एक फैमिली को पूरी होने वाली पालक मैंने अपनी छत पर लगाई हुई है। तो दोस्तों ये इस पालक को लगाए हुए तकरीबन एक महीना हुआ है और ये अब तोड़ने को तैयार है। तो दोस्तों अगली वीडियो में मैं आपको इसकी हार्वेस्टिंग भी दिखाऊंगा। उससे पहले मैं कुछ टिप्स आपको देना चाहता हूं जिससे आप भी अपनी छत पर सर्दी के मौसम में अच्छी और न्यूट्रिशियस पालक उगा पाएँ। तो दोस्तों सबसे पहली टिप आपको ये है, सबसे पहली जो टिप है वो आपके लिए ये है कि आपको पालक के पौधे के लिए कुछ बहुत ज़्यादा गहरा ग्रो बैग की रिक्वायरमेंट नहीं है। ये देख सकते हैं आप, ये सिर्फ छः इंच ऊंचा ग्रो बैग है और इसका साइज़ है चौबीस बाय बारह। तो चौबीस इंच इसकी चौड़ाई है और छः इंच इसकी लंबाई है। तो दोस्तों इसमें क्योंकि इसकी जड़ें बहुत बड़ी नहीं होती, आप इसमें अपनी पालक लगा सकते हैं। और मिट्टी आपको जो तैयार करनी है वो बहुत ही ज़्यादा बुरबुरी मिट्टी होनी चाहिए। मीन्स उसमें आप मिट्टी के साथ वर्मी कंपोस्ट, कोकोपीट और थोड़ी सी मात्रा में रेत भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे कि आपकी पालक की सब जो फसल है इसको अच्छी ड्रेनेज मिले। तो दोस्तों इसको आपको समय समय पर पानी भी भरपूर मात्रा में देना है, क्योंकि ग्रीन सब्जियां जो होती हैं उनको पानी की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है। आप देख सकते हैं मैंने इस पालक के ग्रो बैग में से कुछ पालक तोड़ ली थी और जिसका इस्तेमाल मैंने घर पर सब्जी बनाने के लिए किया था। तो दोस्तों ऐसे ही आपको जितनी रिक्वायरमेंट हो, जब भी आपको लगे कि आज हमें पालक की सब्जी बनानी है तो उसी टाइम आप तोड़ें और ताज़ी ताज़ी पालक का लुत्फ़ उठाएं। तो इसके बारे में मैं आपको और बताना चाहता हूँ कि जैसे अब खूब सर्दी का मौसम है तो आपको इस पर कोई कीड़ा लगने की भी खतरा नहीं है। नहीं तो क्या होता है कि पालक में कुछ कुछ जगह पत्तों पर ऐसे छेद हो जाते हैं। तो आप इस पर वैसे तो घर पर ORGANIC पेस्टिसाइड बनाकर भी स्प्रे कर सकते हैं। उसका पेस्टिसाइड बनाने का तरीका भी मैं आपको बताऊंगा कुछ अगली वीडियोस में। तो आप देख सकते हैं पालक किस तरह से लगी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे भी क्लिक कीजिए ताकि मैं आपको ऐसी ढेर सारी वीडियोस दिखाऊं। धन्यवाद।